So what's up guys, welcome back to my channel gaming with AR. तो आज की वीडियो में हम लोग दोबारा से खेलने वाले हैं Car Saler Dealership Simulator और ये इस गेम प्ले सीरीज का दूसरा एपिसोड है। अगर आप लोगों ने पहला नहीं देखा तो जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने स्किल पॉइंट को ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर मेरे पास तीन स्किल पॉइंट है। सबसे पहले हम लोग स्पॉन्ज को अनलॉक करते हैं, फिर मैंने बार्गेन की स्किल को अनलॉक कर लिया है और फिर मैं दोबारा से स्पॉन्ज की स्पीड को अनलॉक कर लिया है। तो अब हम लोग चलते हैं नेबरहुड और वहां पर जाके हम लोग एक अच्छी सी कार को बाय करते हैं, फिर ऑफिस में लाकर सेल करते हैं। तो यहाँ पर मुझे एक कार दिख चुकी है, देखते हैं कि कितने में सेल कर रहा है। तो ये है Audi Q7 और ये सेल कर रहा है छः हज़ार पाँच डॉलर में। तो मैंने बारगेन पर क्लिक करके इसको अपनी ऑफर दे दी है जो है पाँच हज़ार पाँच सौ की, लेकिन इसने ऑफर रिजेक्ट कर दी है। तो मैंने इसको दोबारा से ऑफर दे दी है और इस दफ़ा मैंने इसको ऑफर दी है पाँच हज़ार सात सौ की और इसने ये वाली ऑफर भी रिजेक्ट कर दी है। तो अब मैंने इसको लास्ट ऑफर दे दी है जो है पाँच हज़ार आठ सौ डॉलर की और फाइनली इसने ये ऑफर एक्सेप्ट कर ली है। तो फाइनली मैं अपनी कार को लेकर पहुंच चुका हूं ऑटो रिपेयर शॉप। तो देखते हैं हमारी कार कितनी ज़्यादा डैमेज है। तो एक हज़ार बीस डॉलर में कार रिपेयर हो रही है। मैंने रिपेयर ऑल पार्ट्स पर क्लिक कर दिया है। तो फाइनली हमारी कार रिपेयर हो चुकी है। अब हम लोग चलते हैं इसको लेकर उसका कलर चेंज करवाते हैं। तो यहाँ पर ये कलर मुझे Audi Q7 पे ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैंने पेंट ऑल कलर पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने अपनी कार को ऑफिस के अंदर पार्क कर दिया है। ऑफिस के डोर को करते हैं ओपन, फिर कंप्यूटर को ऑन करते हैं, फिर मैंने वेब पेज पर क्लिक कर दिया है, फिर मैंने not on sale पर क्लिक कर दिया है। तो तकरीबन इसमें सात हज़ार डॉलर लग चुके हैं। तो मैंने इसकी प्राइस रखी है आठ हज़ार dollar, put it on sale पर क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पर एक कस्टमर आ चुका है, देखते हैं कितने में कार को बाय कर रहा है। तो ये आठ हज़ार डॉलर में ही कार को बाय करने को रेडी है। तो मैंने इसको अपनी Audi Q7 sale कर दी है। तो ऑफिस के डोर को करते हैं क्लोज और आज के एपिसोड को बस इतना ही रखते हैं। तो ऐसे ही और अच्छी वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दिएगा कुछ इस तरीके से। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।